नारियल खोआ और गुड़ का बहुत ही टेस्टी पीठा आज हम तैयार करने वाले हैं। हमारे देश के कई राज्यों में इसे मकर संक्रांति पे ख़ास तौर पे बनाया जाता है। ऊपर से नमकीन चावल का आटा और अंदर नारियल खोआ और गुड़ की स्टफिंग बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये पीठा खाने में जितना टेस्टी है, बनाने में उतना ही इजी और बहुत ही कम चीज़ों से ये बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस मज़ेदार पीठा की रेसिपी।
हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ पूनम और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नारियल पीठा बनाने के लिए मैंने दो ताज़े नारियल को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। नारियल पीठा ताज़े नारियल का ज़्यादा अच्छा लगता है। साथ ही मैं लूँगी 200 ग्राम गुड़, इसे मैंने बहुत बारीक टुकड़ों में तोड़ लिया है। सबसे पहले हम इसकी फीलिंग तैयार करेंगे। उसके लिए मैं एक कढ़ाई लूँगी, उसमें मैं ग्रेटेड नारियल को डाल दूँगी। नारियल को हमें दरदरा ही रखना है, बहुत ज़्यादा इसे बारीक ना करें। अब इसमें मैं गुड़ ऐड कर दूँगी। अब गुड़ और नारियल को हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ऐसा करने से गुड़ और नारियल बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है और जब हम इसे गैस पे बनाते हैं तो बहुत जल्दी ये बन जाता है। अब मैं बचा हुआ गुड़ भी इसमें ऐड कर रही हूँ और इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी नारियल के साथ। तो यहाँ पे मैंने गुड़ और नारियल को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे गैस पे मीडियम फ्लेम पे रख देंगे। अब गुड़ और नारियल को मीडियम फ्लेम में हमें तब तक पकाना है जब तक कि गुड़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए और नारियल के साथ अच्छे से मिक्स ना हो जाए। पाँच से छः मिनट में ये मिक्सचर बनके तैयार हो जाता है। अगर आप इसे हाई फ्लेम में बना रहे हैं तो लगातार इसे चलाते रहें। कोशिश करें कि इसे मीडियम फ्लेम में ही बनाएं। लो फ्लेम में बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। मैं इसे मीडियम फ्लेम में ही बना रही हूँ और लगभग पाँच मिनट में गुड़ और नारियल का एक चिपचिपा मिक्सचर तैयार हो गया है। तो अब मैं इसमें मिल्क पाउडर ऐड करूँगी। यहाँ मैंने इस तरीके के डेयरी वाइटनर के पैकेट्स लिए हैं। यहाँ पे मैं तीन पैकेट्स इसमें ऐड करूँगी। इससे फीलिंग में बहुत ही अच्छा खोए का टेक्सचर और स्वाद आएगा। आप चाहे तो बिना मिल्क पाउडर के भी इसे बना सकते हैं। बिना मिल्क पाउडर के भी ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, लेकिन मिल्क पाउडर मिलाने से इसमें खोए का टेस्ट आता है। तो यहाँ मैंने तीन पैकेट मिल्क पाउडर इसमें डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह की फीलिंग तैयार करके अलग-अलग तरह के पीठा की रेसिपी तैयार की जा सकती है। अब मैं इसमें मिला रही हूँ एक चम्मच इलायची का पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। एक मिनट तक अच्छे से मिक्स करने के बाद फीलिंग तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब इस फीलिंग को एक प्लेट में डालकर हम ठंडा करने रख देंगे।
अब उसी कढ़ाई को गरम करके हम उसमें डालेंगे एक कप पानी। अब मैं उसमें ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच नमक। इसे करेंगे अच्छे से मिक्स और पानी को हम एक बॉईल आने देंगे। पानी में बॉईल आ गया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप चावल का आटा। गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा करके चावल का आटा हम इसमें ऐड करते जाएंगे और चम्मच से मिक्स करते जाएंगे। तो एक कप चावल के आटे के लिए यहाँ मैंने एक कप पानी बॉईल किया है। पूरा आटा डाल के मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी और गैस की फ्लेम को अब बंद कर देंगे। अब इस मिक्सचर को हमें ठंडा होने देना है। इसे मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर दूंगी ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। इस चावल के आटे को हमें थोड़ा ठंडा कर लेना है। इसे इतना ठंडा करना है जिसमें हम हाथ डाल पाएँ। चावल का आटा थोड़ा ठंडा हो गया है, अब हम इसमें हाथ डाल सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट आटा तैयार करूँगी। जैसे हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं उसी तरह से हमें इसे गूंद लेना है। जितनी ज़रूरत हो उतना पानी हम ऐड करते जाएंगे और इसका एक सॉफ्ट आटा तैयार करेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक सॉफ्ट आटा तैयार कर लिया है। इस चावल के आटे की खास बात यह है कि इसे रेस्ट देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसे हम अभी बना सकते हैं। यहाँ पे नारियल और गुड़ का मिक्सचर भी ठंडा हो गया है। अब हम आटे को थोड़ी देर मसल कर इसकी लोइयाँ बना लेंगे। तो मैं यहाँ थोड़ी बड़ी साइज़ की लोइयाँ बना रही हूँ, आप चाहे तो थोड़ी छोटी भी बना सकते हैं। नारियल और गुड़ के मिक्सचर को मैंने एक कटोरी में ले लिया है और लिया है थोड़ा सूखा चावल का आटा। हाथों में थोड़ा सूखा आटा लेके हम अब पिट्ठा बनाएंगे। तो यहाँ मैंने एक लोई ले ली है और इसे मैंने अच्छे से घुमा लिया है। अब इसे हम कटोरी का शेप दे देंगे इस तरह से घुमाते हुए, और बीच-बीच में सूखा आटा हाथों में लेते रहेंगे ताकि ये हाथों में ना चिपके। फ्रेंड्स, जिस तरह से हम गुजिया बनाते हैं उसी तरह से हमें इसमें फीलिंग भरनी है। तो यहाँ मैंने एक कटोरी बना ली है, इसमें मैं डालूंगी फीलिंग। इसे थोड़ा हम लंबाई में स्प्रेड कर देंगे। अब दोनों किनारों को हम बंद कर देंगे इस तरह से दबाते हुए। इसका डो इतना सॉफ्ट है कि ये बहुत आसानी से बन जाता है। तो फ्रेंड्स, एक पिट्ठा तैयार है। अब हम इसके किनारों को मोड़ के इस तरह की एक डिज़ाइन बना देंगे। उंगलियों से दबाते जाएंगे और इस तरह से मोड़ते जाएंगे। अगर डो हाथों में चिपक रहा हो तो हम थोड़ा आटा लगा सकते हैं। किनारों को उंगलियों से दबाते जाएं और इस तरह फोल्ड करते जाएं तो डिज़ाइन बन जाएंगी। तो यहाँ एक पीठा बनके तैयार हो गया है। अब हम दूसरा पीठा बनाएंगे। हाथों में थोड़ा सूखा आटा लूँगी और लोई को घुमाते हुए एक कटोरी का शेप बनाऊंगी।
अब इसमें फीलिंग भरूंगी। और फीलिंग को थोड़ा लंबाई में रख के हम इसके किनारों को बंद कर देंगे। अब उंगलियों से किनारों को दबाते हुए इसे इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। फ्रेंड्स, ये पीठा बनाना बहुत आसान है। इसका डो इतना सॉफ्ट होता है कि ये बिल्कुल भी नहीं फटता है। तो ये लीजिए, हमारा दूसरा पीठा भी बनके तैयार हो गया है। इस तरह से मैंने सभी पीठे तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे स्टीम में पकाएंगे। मैं यहाँ इसे इडली पॉट में स्टीम दूंगी, तो मैं इडली पॉट में डेढ़ ग्लास पानी डाल रही हूँ। अब इसके ऊपर मैं इडली की प्लेट रख दूंगी। अब इसे हम हल्के ऑयल से ब्रश कर लेंगे ताकि इसमें पीठा ना चिपक जाए। तो ऑयल से मैंने ब्रश कर लिया है। अब इसके ऊपर हम पीठा रख देंगे। यहाँ पे हम पीठा एक के ऊपर एक भी रख सकते हैं, ये बनने के बाद भी नहीं चिपकते हैं। अब हम इसकी लीड लगा देंगे और इसे पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में स्टीम दे देंगे। पाँच से छः मिनट हो गए हैं। अब हम इसे चेक करते हैं। वाह, कितने अच्छे ट्रांसपेरेंट दिख रहे हैं। इसका मतलब ये अच्छे से पक गए हैं। ये पीठा बनाने में जितना आसान है, खाने में भी उतने टेस्टी है। अब इसे हम गर्मा-गर्म प्लेट में सर्व करेंगे। यहाँ मैं आपको एक काट के दिखाती हूँ ये कितने सॉफ्ट और जूसी बने हैं। तो देखिए कितने सॉफ्ट जूसी और अंदर का जो स्टफिंग है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे ज़रूर बनाएं, बहुत बहुत टेस्टी बनते हैं, आपको ये ज़रूर पसंद आएंगे। और एक बार इसे बना लो तो दिन भर आप इसके मज़े ले सकते हैं। आप इसे बीच में से काट के इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये पीठे।
अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखें और खुश रहें।